नवश्कार, कुमार एश्टू साइंस में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ आज किस वीडियो में हम बात करेंगे तुला लगन वालों के लिए लिप्रा एसेंडेंट वालों के लिए 16 दिसंबर 2021 से लेट करके चोदा जनवरे 2022 तक का मंत्री पेडिक्शन के विशे में कि यह समय कैसा रहेगा इनके लिए यह जो मंत्री पेडिक्शन है यह लगन के आधार पर आधारी थे तो इसके लिए आपको आपका लगन मालूम होना आवश्यक है आपको आपका लगन मालूम करने के लिए आपके प तो आपका तुलालगन है लिब्रा एसेड़नेंट है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और आप इस वीडियो का कर पाएंगे आई शुरू करते हैं तुलालगन वालों के लिए 16 दिसंबर को सबसे पहले देखते हैं कि प्लिनेट कहां कहां प्लेश्ट हैं उसके बाद यहां से सुर्य से लिए करके राओ के तो परियंत यह देखेंगे कि कैसे कैसे प्लेट आगे मुमेंट करते हैं उसके पश्चाथ और कुछ टेट्स तूबी केरफूल रहने के लिए तो तुलालगन वाले जात्कों के लिए उनके फर्स हाउस में कोई नहीं है उन इंके हम मकर रशी में अपने मिर्नेंट के साथ गोचर कर रहे हैं के ची कर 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 रहे हैं इन Place 7 वर्षब राशी में और गोचा करेंगे इनके 9, 10, 11, 12 वर्षब रएट हैं तो ये थी प्रेटरी पोजीशन अब जैसे ट्रांजिट में प्लेटर मुव्मेंट करते हैं उसके विश्य में देख लेते हैं सबसे पहले सूर्यग्रेज को लेते हैं सूर्यग्रेज 16 तिसंबर 21 से चौनदा जनवी 2022 तक धन्राशी में गोचा कर रहे हैं सूर्य आपकी कुली के नुसार आपके 11 आउस के लॉड होकर के आपके ठर्ड आउस में गए हैं यहां पर सूर्य ग्रेव बताते हैं कि आपको यात्राओं के माध्यम से धन्लाप की प्राप्ति होना चोटी दूरी की कोई यात्रा है कोई त्यादी से में यहां पर छोटी दूरी मद्रों के साथ किसी चोटी दूरी की यातरा पर जाएं जिसके कि पादिसम्मब 2021 से 15 जनवर 2022 तक विश्टिक राशी में मंगल अपनी स्वेर राशी में गोचल रहे हैं और मंगल आपके सेंधे दॉप करके आपके सब्सक्राइब देखिए मंगल का यहां पर आना अपनी स्वेराशी में आना एक अच्छा साइन बताता है और एक निगेटिव साइन बताता है पहले पॉजेटिव साइन जो बताता है वो यह है कि आपको धन की प्राप्ति होगी आप अपने स्पाउस के माध्यम से भी कुछ धन प्राप कर आपके यहां पर यूग बनता है इसके साथ इस साहित करते हुए तो उनसे बात चीत करते हुए थोड़ा सा केर फूल लेने की लिए उम्शक करेंगी इसके साथ खाने पीने की चीजों में थृदा साभी स्पाइसिस्ट भोजेन अगरा आप लेते हैं या कोई जन्क फूद दिद्ध्याती लेते अपके लिए आपकी हेल्थ करने वाला रहे चटपटा बोजन ना ले तो आपके लीए लाब्दयक रहेगा के अंदर अब बात करते हैं मंगलग्रे की देश्टी की मंगलग्रे की चतु देश्टी एक दो तीन चार्ट चतु देश्टी जब बाप के फिर्ट आउसर पड़ती है तो यह बताती है समयंतरां के अंदर आपके जो चिल्डरन है वे भी एनेजेटिक हुए होंगे वे उनकी रूची वयाम करना जिम जाना कोई स्पोर्ट खेलना एथलेटिक बनना इस प्रकार की रूची उनके अंदर जागित होगी या वे इस प्रकार की कोई एजूकेशन ले पाएंगे इसके साथ साथ जो तुरा लगान वाले जाता है कि वे देखेंगे उनका मन मिलेटरी नेवी एर फोर्स या किसी भी प्रकार की फोर्स में पुलिस इत्यादी में जाने के लिए लाला ही तरहेगा वे उसके लिए प्रियास करेंगे तो उसका उन्हें पॉजेटिविशन यहां मिलता हुआ दिखाई दिता है इसके बाद जब मंगल गएगी साथ जश् पर बना है इस समय में आप जो भी शब्द बोले वह सोच समझ कर बोले इस समय में बोला हुआ आपका शब्द अंगारे की तरीके से किसी को फील हो सकता है तो इसलिए कम शब्दों करें इसके साथ यही इस्तति यहां पर रहूं मंगल की जो द्रश्टियों के कॉंबिनेश अगर कोई वैवदान आ रहा था तो वह वैवदान तो कम होगा प्रंतु आपको यहां पर अपनी वाड़ी के ऊपर लगाने के आवश्यक्ता होगी अधिक वाड़ी अधिक बोलने से आपके कारिये बिगर सकते हैं इसके साथ साथ इस समय में आपको आपके स्पाउस के पर और अधिक सुनने की प्रवर्ति बनाएं तो आप लाप राफ कर पाएंगे इसके बाद जाब नंगर रहें की आठी दश्टी आपके नाइंत आउसर पड़ती है तो यह बताती है इस समय के इंदर आप अपने स्पाउस के साथ किसी लंबी दूरी की धार्मी के आतरा पर जा स आपके आपके प्रतीत होता है कि आपको उनकी कुछ help करने पड़े आपके भाई वहन के ऊपर यह आपकर प्रोसि ने के are सकता है तो इस प्रकार की इस्तिति यहां पर बनेगी तो इसके लिए आप कीरफुल रहेंगे तो लाब दायक रहेगा प्रम्ट आपके लिए इस तर्व अच्छी बने हुए है क्योंकि इस समें तरा के अंदर आपको लंबी दूरी की और च्छोटी दूरी की दोनों प्रकार की यात्राव को करने से लाब की प्राप्तियर निश्चित हैं इसके बाद जब 39 दिसंबर दोजारी की से चोज़ाइब दोजार बाइस तक मकर राशी में बुद्ग्रे मकर राशी में आ जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपको एक अच्छे घर का सुप्राप्त होना घर के अंदर गैजेट सोफ्ट्वेयर या कोई लैप्टोप कंप्यूटर रिक्त्यादी की बढ़ोत्री आप पर होती है इसके साथ साथ आप कुछ ना कुछ टेक्निकल कार्यू से जुड़ करके लाप्राप्त कर पाएंगे यहां पर बनता है इसके बाब बात करेंगे इच्छा कर रहे थे परिवार व्रद्धी की इच्छा कर रहे थे तो इस समय अंतराल में वे अपने परिवार की व्रद्धी कर पाएंगे संतान कंसीव कर रहे थे तो संतान कंसीव हो जाएगी इस समय में तुला रगरवाले जात्कों को एक अच्छी संतान का सुप्राप् कर पाएंगे ऐसा साइन बनता है इसके साथ साथ जो तुला लगर वाले स्टुडेंट उपनी एजूकेशन के माध्यम से अच्छा नेम फ्रेम पर आप कर पाएंगे इसके साथ-साथ अगर तुला लगर वाले जातक हायर एजूकेशन के लिए अब रोड जाना चाहते हैं तो जा पाएंगे जब गुरुग्राइग की पांची दिश्टी आपके नहीं ताउसर पड़ती है तो यह बताती है कि आपको है अगर आप आपके अप्लाइग करना चाहते हैं और आपका वीजा जल्दी ही अप्रूव हो भी जाएगा इसके बाद गुरुग्राइग की साथी द धन है उसके अंदर बढ़ोतरी होगी आप कुछ और डी इंसुरेंस पॉलिशी गोल्ड सिर्वर डाइमंड या कोई प्रोपर्टी में निवेश करेंगे जिसके माध्यम से आपको लाग की प्राप्ति होगी इसके साथ इस्तनातरा के अंदर आपको आपके मित्रों का आपक आपक जैसा गुरू जैसा या गुरू जैसी वाडी गुरू जैसा रहनसें गुरू जैसी प्रस्रेल्टी आपको यह परदान करेंगे और शुद्ध और साथ लिक आपकी एक प्रस्रेल्टी बन करके आएगी निखर करके आएगी जिसका नेम फेम भी होगा और आपको साथ साथ इस समय में आपको पैत्रिक संपत्ति से लेक्ट कोई प्रॉब्लम थी तो आपको घर के रूप में आपको कोई सब्सक्राइब कर रहे तो उसके अंदर भी शुबता आएगी जिसके बाद्यम से आपको लाभों की प्राप्तियां नेमसेम की प्राप्तियां यहां आप कर पाएंगे इसके साथ जो अभी एक मिनट में रूप करके कहूंगा जो गुरुग है कि जब नवम दश्टी यहां प जोड़ने का मतलब है कि धार्मिक जोड़े बड़ी संस्था से जोड़े किसी बड़े जोड़े जिसके आप धर्म को प्राप्त कर पाए यहां पर योग बनेगा ठीके जी तो इसके बाद शुक्र का बहुताई दिया आप बात करते हैं शनीग्रह की सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने हैं आपके फॉर्ट और फिफ्ट हाउस के लोड़ करके आपके फॉर्ट हाउस में पूचर करें इस समय के अंदर जो तुना वाले जा तक है उन्हें अच्छे घर का सुप्राप्त होता है यहां पर दिखाए देता है इसके साथ साथ इस तमयंकराल के अंदर जब शनी रहे की तीसी दिए दो तीन तीसी दिए आपके शीप्स आउसर पढ़ती है तो यह बताती है तो यह बताती है कि आपको कारिये में जॉब इत्यारी जो भी आप करते हैं उसमें हार्ड वर्क तो बढ़ा हुआ था परन्तु जब शुक्र की भी दरश्टी पढ़ती है तो उसके इंदर एक स्मार्टनेस आ जाना शुबता आ जाना जिसके माध्यम से आप अपने कारिये को अच्छी प्रका ढें सकता है तो आसके लिए आप केरिफूर रहीं इसके बार ऑट्धारे की दस्वी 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 आपके लगन पर पड़ती है तो यह मन के अंदर मंधे आंदर बहुत रहे विचारों का बहुल होगा यह कर लिए जाए इस तो आप जिस कारिये में लगे हैं अगर उसी कारिये में अगर आप जौब करते हैं उसी जौब में बिजनस करते हैं उसी जौब में और अगर एजुकेशन ले रहे हैं उसी जौब में अगर आप चलते जाएंगे तो आपको यहां पर लाब की प्राप्तियां होना निश्चित हैं इस इसने स्वाइल किये हैं इसके साथ साथ आपके जो इस पाउस के परिवार वाले हैं उनके साथ भी आपके रिलेशन जादे नहीं रह पाएं उनसे भी आपको प्रब्लम रही है तो अब प्रंग्तु यह समय थोड़ा सा रह गया है बाद दुजाल 22 तक का समय है तो जो कि आपको वैकल ड्राइव करते हुए और स्पीडिंग नहीं करनी है किसी से रेस नहीं लगानी है और चलते समय पैरों का विशेश्टोर से ध्यान लगना है अदर्वाइस पैर केमदार चोट लगने के चांसी जहां पर बन सकते हैं तो इन चीज़ों के लिए आप केरफू कि लेना में लेपारें तो कढूंब गृषियग को लेने के लिए अब अन्हें यह तो का जो समय है यह समय की जो केतु की आप जो निगेटिविटी थी वे काफियत तक कम हो चुकी है अब आप देखेंगे कि आपके कुटूम के सदस्ति है जो डिसीजन नहीं ले पा रहे थे वो डिसीजन ले पाएंगे इसके साथ साथ इस समय के अंदर यह कोंबिनेशन बना है केतु मंगल का जो कॉंबिनेशन अंगाना जो आपके मूं के अंदर बना है इसके लिए आपको कम बोलना और जादे सुनने की कोशिश करनी चाहिए तो आप अपने कुटूम के सदस्तों से अपनी पैत्रिक संपत्ति से और अपने कोई वार्षे की संपत्ति है चलचल संप करते हैं तो इस डेट को मैंने डाला है क्योंकि यह समय रहेगा इस समय में आपका धन्व के लिए अपने किसी फैमिली मेंबर अपने स्पाउस की हैं के लिए खर्ची करना पर सकता है उसकी लिए केरफुल वहें और यात्रा इत्यादी इस समय में करते हैं तो तो रोड़ा सकता है उसका भी आप प्राप्त कर पाएंगे इसके बाद जब एकिस बाइस दिसंबर को इसकी बाइस को जब कर प्राप्ति होना कुछ नए आइडिया जाना ऐसा यहां पर प्रतीत होता है इसके बाद जब तेश चोविस पच्चिस को सीराशी सब्बब जाएंगे तो इस समय में आप अपने आपके इंदर कुछ चेंजिंग निकेंगे हो सकता है आपकोई नहीं अडिया अबडी कोई गौल्ड सिल्वार को इस समय में परचिस कर ले तो वह आपके लिए लाबधायर रहने वाला है अच्छा समय रहेगा प मेडिकल मेडिसीन होस्पिटल इत्यादी के लिए आपका धन खर्ची हो सकता है आपके भाई बैनों के ऊपर भी धन खर्ची करना पड़ सकता है यहां पर साइन बताता है यह आप अपने वहिकल की रिपेर में कुछ धन कर दें यह समय इस प्रकार से बताता है इसके बाब बात करेंगे 28-39 दिसमबर 21 को तुलावाशी से अप्चनमा गोचर करेंगे तो इस समय में आप देखेंगे कि यह समय आपको अपने आपको अपने आप में जिसे कहते हैं कि कुछ चीजों को अपने आप सीखेंग तो सीखने का समय ऑगा नए बाते रोगों से मिलने का समय अच्छे पहन में लगा सा है यह स्टाईल लगा और लोगों से से मुलाकात करने का समय रहेगा शुब समय रहेगा 31 दिसंबर को जब वर्षिक राशी से गोचा करेंगे तो मैंने टाइम डाना है कि इस समय में आपका रुद्धन है वो किसी प्रकार से जिस प्रकार से धन आपके पाफ कर रहा था तो उसके फ्रोटिंग में कुछ रुकाव आज आएगा थोड़ा सा समय रहेगा जिसमें आपको अलगेगा कि आपका धन आपके पाफ नहीं आ रहा है प्रंतुवे धन आपके पाफ ही होगा आपको महसूस इस प्रकार से देगा तो इसके बाद बात करेंगे एक दो जन्मरी 2022 को धनुराशी से जब चंद्वा गोचर सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद जब तीन चार जन्वरी 2022 को मकर राशी से समय आपके घर के अंदर की स्थिती इस समय में कुछ प्रकार से होगी कि आप देखेंगे घर के सभी कार्ये रूप से नहीं चल रहे हैं उनके अंदर व्यवदार हो रहा है लेट हो रहा है कोई क्यारिये करते हैं तो उसके अंदर लेट जैसी स्थिती महसूस देती है कोई भी सभान धर पर नहीं मिल पा रहा है कोई रखा था तो वह समय पर प्रापत नहीं हो रहा है पता नहीं कहा रग दिया इसथि यहां पर बंगती भी दिखाई देती है इसके बाद बात करेंगे पाफ चैनल डूजार मैंड़न किया है इस समय में आपको धनके प्रापती का औसर बाप्त होगा साथ सब्सक्राइब अपके संपार के मादम से बहुत नेम वैं में घ्र दंके प्रापती का आप पर पाप्त होता दिखा देता है और आप इस तो उनकारियों में आपको अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे इसका आपको प्राप्थोता दिखाए देता है इसके बाद साथ और नूँग को मीन राशी तर्मा गोचा करेंगे तो आपके इस समय अंत्राल के अंदर आपका दिया हुआ धन लंबे समय के लिए चला जाएगा आप उसका यह बजट बढ़ा करके समय धन दे की वह लंबी अवदी में आपको प्राप्थ होगा तो इस प्रकार से बजट बढ़ा करके देंगे तो आप लाब दायक रहे लाब अच्छे पाउस का अच्छे पार्टनर अच्छे पार्टनर शुक्त आप राप चरपाएंगे यह समय आपके प्रकार से पब्लिक में नेम्वें दिलाने वालों कोगा इसके बाद तो इस समय में आपके जो कार्य है उनके अंदर विगन आना लेट हो ना हैस्ट इसके दिखाई देती है तो यह ता थुला लगन वाले जात्कों के लिए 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 वालों के लिए 16 दिसमंबर 2021 से लिख करके 14 जैनुब 2022 तक का मंद्री पेडिक्षन अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें और यहाद अब मेरे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकें और मेरे इस चैनल पर प्रेम्पुरोग बने रहने के लिए आपका प्रेम्पुरोग धन्यवाँ नमस्कार्ण